नमस्कार दोस्तों, welcome to Roshan Ki Class यूट्यूब चैनल। Friends, आप सभी का आज की इस वीडियो में एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम देखेंगे दैनिक पाठ योजना, जिसका विषय होगा आपका सामाजिक विज्ञान और उप विषय अगर आप कहेंगे तो सामाजिक विज्ञान में आपको पता है कि इतिहास, भूगोल, नागरिक शास्त्र, ये सब सारे विषय आते हैं। तो आज का हमारा जो उप विषय है उसको भूगोल कह सकते हैं आप। तो पूरी वीडियो देखिएगा और वीडियो देखने के बाद अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा, क्योंकि जिस लाइक करने से मुझे पता चलता है कि मैं जो आप लोगों के लिए हेल्प के लिए, आप लोगों के हेल्प के लिए जो भी कुछ कर रहा हूँ वो आप लोगों को पसंद आ रहा है। तो मुझे मोटिवेशन मिलता है कि और भी अच्छे अच्छे वीडियो यहाँ पे आप लोगों के लिए बनाया जाए। और ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोस देखने के लिए Roshan Ki Class यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा, जिससे मैं आप लोगों के लिए जो भी फ्री कंटेंट यहाँ पे अपलोड करता हूँ उसकी नोटिफिकेशन आप तक बिल्कुल फ्री पहुँच सके। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। यहाँ पे आपको पता है कि जिस पेज पे आप पाठ्य योजना बनाना स्टार्ट करते हैं उस पेज पे बीचों बीच इस तरीके से पाठ्य योजना संख्या लिखनी होती है। जैसे यहाँ पे लिखा गया है सिक्स दैनिक पाठ्य योजना, यानी इसको आप इस तरीके से भी लिख सकते हैं, इस तरीके से भी लिख सकते हैं पाठ्य योजना नंबर छः। आपका जितना भी नंबर होगा एक दो तीन चार, वो अपने हिसाब से लिख लीजिएगा। उसके बाद विद्यालय का नाम लिखना है, जिस विद्यालय में आप पाठ्य योजना पढ़ाने के लिए जाएंगे, यानी जो विद्यालय आपको अलॉट होगा, आपको अपने विद्यालय का नाम यहाँ पर नहीं लिखना होता है। फिर आता है छात्राध्यापक का नाम या फिर छात्राध्यापिका का नाम। लड़के हैं तो छात्राध्यापक होगा, लड़की हैं तो छात्राध्यापिका होगा। आपको अपना नाम लिखना है। डेट लिखना है, दिनांक लिखना है, जिससे ये पता चलता है आपने किस डेट में कौन सी पाठ्य योजना पढ़ाई थी। विषय आपको पहले बता, बता चुका हूँ, सामाजिक विज्ञान है, लेकिन अगर आपको विषय भूगोल लिखना है तो भूगोल भी लिख सकते हैं, लेकिन एक हेडिंग सब हेडिंग डाल के उप विषय लिख के भूगोल लिख सकते हैं। विषय में सामाजिक विज्ञान लिखिए। कालांश आपको अपने अनुसार लिखना है, जिस पीरियड में आप जाएंगे, जैसे पहले पीरियड में जाएंगे तो फर्स्ट लिखिए, सेकंड में जाएंगे तो सेकंड लिखिए। कालांश को ही काफ़ी कॉलेज में चक्र कहते हैं। कक्षा यहाँ पे आपको लिखना है तो आप कक्षा सात से लेके नौ तक, कक्षा सात आठ नौ, जिस हिसाब से आप पढ़ाएंगे महाद्वीप के बारे में उस हिसाब से लिख सकते हैं। समयावधि यहाँ पे आपको चालीस से पैंतालीस मिनट लिखना, तो चालीस पैंतालीस मिनट जो भी आपको कॉलेज वाले कहें कि जितनी देर का क्लास लेना है उतना लिख लीजिए। पैंतीस से पैंतालीस मिनट लिखा जाता है। उसके बाद वर्ग है, यानी सेक्शन, किस सेक्शन में आप पढ़ाने जा रहे हैं, तो ए बी सी डी जो भी अ ब स जो भी है उसको लिख दीजिएगा। नेक्स्ट अब हेडिंग आता है यहाँ पे शिक्षण उद्देश्य, इसी को कहते हैं विशिष्ट उद्देश्य, इसी को कहते हैं प्राप्य उद्देश्य। यानी कि आप एक शिक्षक हैं या फिर शिक्षिका हैं तो आपका ये चैप्टर पढ़ाने का, जैसे हम पढ़ा रहे हैं आज महाद्वीप, तो महाद्वीप चैप्टर पढ़ाने का आपका उद्देश्य क्या है। अगर इसके पहले काफ़ी कॉलेजेस में सामान्य उद्देश्य लिखने के लिए बोला जाता है, अगर सामान्य उद्देश्य लिखने के लिए बोला जाए तो मैं बता देता हूँ, थोड़ा सा सुन लीजिएगा। और मेरे अन्य वीडियो में अगर आपको देखना है वो सामान्य उद्देश्य क्या होता है तो यहाँ पे आई बटन पर क्लिक करके देख भी सकते हैं। सामान्य उद्देश्य का बेसिकली मतलब ये होता है आपका जो विषय है और उप विषय है उसको पढ़ाने से बच्चे क्या क्या सीखेंगे उसके बारे में सामान्य उद्देश्य के अंतर्गत कम से कम चार से पाँच पॉइंट लिखा जाता है। उसी तरीके से आपका जो विशिष्ट उद्देश्य होता है या फिर शिक्षण उद्देश्य होता है उसमें आपका जो टॉपिक होता है, जैसे हमारा आज का प्रकरण है महाद्वीप, तो महाद्वीप पढ़ाने के बाद आप बच्चों को क्या क्या सिखाना चाहते हैं, क्या परिवर्तन देखना चाहते हैं बच्चों में, वो सारी चीज़ें शिक्षण उद्देश्य के अंतर्गत आपको लिखनी होती है। तो यहाँ पे देखिए लिखा गया एक पहला हेडिंग ज्ञानात्मक।
ज्ञानात्मक में देखिए लिखा गया है विद्यार्थी महाद्वीप के बारे में प्रत्यास्मरण कर सकेंगे। दूसरा पॉइंट है विद्यार्थी महाद्वीप का प्रत्याभिज्ञान कर सकेंगे। उसके बाद है दूसरा हेडिंग अवबोध। इसमें देखिए लिखा गया विद्यार्थी महाद्वीप की व्याख्या कर सकेंगे। दूसरा पॉइंट है विद्यार्थी महाद्वीप को समझ सकेंगे। तीसरा हेडिंग है ज्ञानोपयोग। इसमें लिखा गया है विद्यार्थी महाद्वीप का निर्णय का निर्णय ले सकेंगे। चौथी दूसरा पॉइंट है इसमें विद्यार्थी महाद्वीप से, से सीधे सीखे हुए ज्ञान का स्थानांतरण कर सकेंगे, यानी अपने जो जो सीखा है उसको दूसरों को बता सकेंगे। अगली हेडिंग है यहाँ पे कौशलात्मक। कौशलात्मक में देखिए लिखा गया पहला पॉइंट विद्यार्थी महाद्वीप का चित्र बना सकेंगे और दूसरा पॉइंट है यहाँ पे विद्यार्थी महाद्वीप की साड़ी बना सकेंगे। उसके बाद है पांचवी हेडिंग अभिरुचि। अभिरुचि में लिखा गया विद्यार्थी महाद्वीपों महाद्वीप से संबंधित तथ्यों से में रुचि ले सकेंगे। दूसरा पॉइंट है विद्यार्थी महाद्वीप के बारे में विचार विमर्श कर सकेंगे। और लास्ट हेडिंग यहाँ पे है अभिवृत्ति। अभिवृत्ति में देखिए लिखा गया है विद्यार्थी महाद्वीप के प्रति सकारात्मक दृष्टिकोण उत्पन्न कर सकेंगे और दूसरा पॉइंट है विद्यार्थी महाद्वीप के प्रति वैज्ञानिक दृष्टिकोण उत्पन्न कर सकेंगे। ये हो गया आपका विशिष्ट उद्देश्य या फिर शिक्षण उद्देश्य। इसके बाद आता है आपका अगला हेडिंग यहाँ पे कक्षोपयोगी उपकरण या फिर सहायक सामग्री। इसमें लिखा गया है चौक, डस्टर, लपेट श्यामपट या फिर लपेट फलक कह सकते हैं इसको, चार्ट, चार्ट बना के ले जाएंगे अगर आप तो आप उसको भी यहाँ पे लिख सकते हैं। नेक्स्ट हेडिंग आएगा अब यहाँ पे बच्चों के लिए पूर्व ज्ञान। पूर्व ज्ञान में देखिए लिखा गया विद्यार्थी महाद्वीपों के बारे में सामान्य जानकारी रखते हैं। जो भी आपका टॉपिक है उसको इस तरीके से लिख दीजिए कि विद्यार्थी उस टॉपिक का नाम सामान्य जानकारी रखते हैं उससे रिलेटेड। अब अगली हेडिंग यहाँ पे आती है, यहाँ पे आपको लिखना होगा प्रस्तावना प्रश्न। प्रस्तावना मैं लिख देता हूँ, आप ध्यान से लिखिएगा, प्रस्तावना या फिर प्रस्तावना प्रश्न। हेडिंग डालने के बाद आपको तीन कॉलम बनाना है। छात्र यहाँ पे क्रम संख्या, छात्राध्यापक क्रिया, लड़की है तो छात्राध्यापिका क्रिया हो जाएगा और लास्ट में छात्र क्रिया। प्रश्नों के क्रम में क्रमबद्धता होनी चाहिए, यानी पहले प्रश्न का जो उत्तर आएगा उससे दूसरा प्रश्न बनेगा, दूसरे प्रश्न का जो उत्तर आएगा उससे तीसरा प्रश्न बनेगा। तो ये होगा क्रमबद्धता। और कम से कम तीन प्रश्न पूछ के अपना प्रकरण निकलवा सकते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा पाँच से छः प्रश्न पूछा जाता है प्रकरण निकलवाने के लिए। तो यहाँ पे देखिए पाँच प्रश्न पूछा गया। पहला प्रश्न है हम किस ग्रह पर रहते हैं, तो बच्चे बोलेंगे सिंपल से क्वेश्चन है पृथ्वी। दूसरा यहाँ पे प्रश्न फिर बनेगा पृथ्वी से रिलेटेड कि पृथ्वी की सतह को कितने भागों में बांटा गया, तो बच्चे बोलेंगे दो भागों में। फिर तीसरा क्वेश्चन यहाँ पे बनेगा इन दो भागों के नाम बताइए, तो बच्चे बोलेंगे स्थलीय भू भूभाग और जल जलाशय। फिर उसके बाद है बड़े स्थलीय भूभाग को क्या कहते हैं, तो यहाँ पे आपको मिलेगा महाद्वीप। आपको पता है सबसे बड़ा जो स्थलीय भाग होता है जिसमें हम रहते हैं वो कोई ना कोई महाद्वीप है, जैसे हमारा एशिया महाद्वीप है, इसी तरीके से ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप, अफ्रीका महाद्वीप, अमेरिका, उत्तरी अमेरिका, दक्षिणी अमेरिका, इस तरीके से अलग अलग महाद्वीप हैं। उसके बाद जब आपको महाद्वीप मिल गया चौथे क्वेश्चन में आपका यहाँ पे प्रकरण निकल गया, तो आप उस टॉपिक से रिलेटेड कोई ऐसा क्वेश्चन बोलिए जो संभावित उत्तर हो या फिर समस्यात्मक प्रश्न हो। तो यहाँ पे पांचवा प्रश्न पूछिए महाद्वीप के बारे में आप क्या जानते हैं, विस्तारपूर्वक बताइए। बच्चे नहीं बता पाएंगे, संभावित उत्तर हो जाएगा या फिर समस्यात्मक प्रश्न लिख दीजिए। उसके बाद उद्देश्य कथन बोलिए। उद्देश्य कथन में देखिए बोला गया विद्यार्थियों आज हम महाद्वीप के बारे में विस्तारपूर्वक अध्ययन करेंगे। बच्चों को पता चल गया क्या टॉपिक पढ़ने वाले हैं, तो उस टॉपिक को आप पढ़ाना स्टार्ट कर सकते हैं, जिसका हेडिंग का नाम कहते हैं हम। यहाँ पे आपको हेडिंग डालना है प्रस्तुतिकरण, प्रस्तुतिकरण।
करण। इस तरीके से छोटी सी हेडिंग डाल दीजिए, इतना बड़ा बड़ा लिखने की जरूरत नहीं है, वो तो मैं ऐसे हाथ से लिख रहा हूँ इसलिए हो रहा है। उसके बाद प्रस्तुतिकरण हेडिंग डालने के बाद आपको यहाँ पे कॉलम बनाना है, पहला क्रम संख्या, फिर दूसरा शिक्षण बिंदु, तीसरा छात्राध्यापक क्रियाएं, लड़कियाँ तो छात्राध्यापिका क्रिया हो जाएगा, छात्र क्रिया, प्रविधि या फिर विधि और श्यामपट्ट सारांश। इसमें पहला शिक्षण बिंदु में पॉइंट है एशिया महाद्वीप। अब मैं थोड़ा सा जूम करने वाला हूँ जिससे आप लोगों को देखने में आसानी हो। <clears throat> सॉरी, एशिया महाद्वीप में फिर से विकासात्मक प्रश्न पूछेंगे आप। पहला, विश्व में जनसंख्या दृष्टि से पहले स्थान पर कौन सा देश है? तो बच्चे बोलेंगे चीन। दूसरा प्रश्न है, चीन के बाद दूसरा स्थान किस देश का है? तो बच्चे बोलेंगे भारत। तीसरा प्रश्न फिर है, भारत व चीन कौन से महाद्वीप में है? तो बच्चे बोलेंगे एशिया महाद्वीप में। चौथा क्वेश्चन है, एशिया महाद्वीप के बारे में क्या जानते हैं? संभावित उत्तर हो जाएगा। संभावित उत्तर जैसे होगा, अपना छात्राध्यापक कथन बोलिए। विश्व में सात महाद्वीप हैं, इन महाद्वीपों में सबसे बड़ा महाद्वीप एशिया महाद्वीप है। यह विश्व के कुल क्षेत्रफल के एक तिहाई भाग में फैला हुआ है। एशिया महाद्वीप उत्तरी पूर्वी गोलार्ध में स्थित है। कर्क रेखा इस महाद्वीप से होकर गुजरती है। एशिया के पश्चिम में यूराल पर्वत है जो इसे यूरोप से अलग करता है। यूरोप एवं एशिया के संयुक्त भूभाग को यूरेशिया कहते हैं। ठीक, छात्र वाले कॉलम में देखिए लिखा गया है, छात्र विद्यार्थी ध्यानपूर्वक सुनेंगे और अपनी उत्तर पुस्तिका में उसको नोट करेंगे। प्रश्न पूछ रहे थे जो उसके ऊपर विकासात्मक प्रश्न, वो प्रश्नोत्तर विधि हो जाएगा, और जो व्याख्या दे रहे थे वो व्याख्या में विधि हो जाएगा। अब बहुत प्रश्न पूछिए बच्चों से। बहुत प्रश्न देखिए, पहला प्रश्न पूछा गया एशिया के पश्चिमी पश्चिम में कौन सा पर्वत है? तो बच्चे बोलेंगे यूराल पर्वत। और दूसरा प्रश्न है यूरोप और एशिया के संयुक्त भूभाग को क्या कहते हैं? तो बच्चे बोलेंगे यूरेशिया। और बहुत प्रश्न वही पूछेंगे जो आप पढ़ाए रहेंगे। दूसरा शिक्षण बिंदु में पॉइंट है यूरोप महाद्वीप। विकासात्मक प्रश्न पूछेंगे, आल्प्स पर्वत किस देश में है? तो बच्चे बोलेंगे फ्रांस में। फ्रांस किस देश में स्थित है? किस महाद्वीप होगा यहाँ पे, महाद्वीप लिख लीजिएगा इसको। तो यहाँ पे बच्चे बोलेंगे यूरोप। फिर तीसरा प्रश्न है यूरोप महाद्वीप के बारे में आप क्या जानते हैं? संभावित उत्तर हो जाएगा, नहीं बता पाएंगे। ये प्रश्नोत्तर विधि थी, विधि में प्रश्नोत्तर विधि लिख दीजिए। और श्यामपट्ट पे आप सोच रहे हैं आपको मैं नहीं बता रहा हूँ क्या लिखना है, तो श्यामपट्ट पे आप जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ पढ़ा रहे हैं, जो जो क्वेश्चन पूछ रहे हैं उसको आप वहाँ पे श्यामपट्ट पे वही चीज़ लिखी जाती है जो इंपॉर्टेंट है, सारी चीज़ें नहीं लिखी जाती। तो अपने अनुसार जो भी आपको लगे कि हाँ ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है उसको लिख लीजिएगा। अब यूरोप महाद्वीप के बारे में छात्राध्यापक कथन देखिए लिखा गया है, यूरोप क्षेत्रफल के अनुसार विश्व का दूसरा सबसे छोटा व जनसंख्या के अनुसार तीसरा बड़ा महाद्वीप है। यूरोप के उत्तर में आर्कटिक महासागर, दक्षिण में भूमध्य महासागर, पूर्व में एशिया महाद्वीप व पश्चिम में अटलांटिक महासागर स्थित है। यूरोप महाद्वीप तीनों तरफ से जल से घिरा हुआ है। छात्र क्रिया वाले कॉलम में लिखना है, विद्यार्थी ध्यानपूर्वक सुनेंगे और अपनी उत्तर पुस्तिका में उतारेंगे। व्याख्या विधि थी, सॉरी नीचे आ गया, <clears throat> व्याख्या विधि थी तो यहाँ पे विधि वाले कॉलम में व्याख्या विधि लिख दीजिए। अब तीसरा यहाँ पे फिर से बहुत प्रश्न पूछेंगे, बहुत प्रश्न, कौन सा महाद्वीप तीनों तरफ से जल से घिरा है? तो बच्चे बोलेंगे यूरोप महाद्वीप। दूसरा प्रश्न है जनसंख्या के अनुसार तीसरा बड़ा महाद्वीप कौन सा है? तो बच्चे बोलेंगे यूरोप महाद्वीप। फिर तीसरा यहाँ पे आता है शिक्षण बिंदु अफ्रीका महाद्वीप। अफ्रीका महाद्वीप में विकासात्मक प्रश्न पूछिए, एशिया महाद्वीप से कौन सी रेखा गुजरती है? बच्चे बोलेंगे कर्क रेखा। दूसरा प्रश्न है यहाँ पे कर्क कर्क मक, कर्क मकर भूमध्य रेखा किस महाद्वीप से गुजरती है? तो आपको पता होना चाहिए जो तीनों रेखाएं हैं वो अफ्रीका महाद्वीप से गुजरती है? तो बच्चे आपको आंसर देंगे अफ्रीका महाद्वीप। तीसरा प्रश्न बनेगा अफ्रीका महाद्वीप के बारे में आप क्या जानते हैं? बच्चे संभावित उत्तर देंगे, यहाँ संभावित लिख दीजिए संभावित उत्तर। उसके बाद ये प्रश्नोत्तर विधि, तो प्रश्नोत्तर विधि यहाँ पे लिख दीजिए। उसके बाद फिर से छात्राध्यापक कथन बताइए अफ्रीका महाद्वीप के बारे में। अफ्रीका एशिया के बाद दूसरा सबसे बड़ा महाद्वीप है। भूमध्य रेखा इस महाद्वीप के लगभग मध्य से होकर गुजरती है। यह एक ऐसा महाद्वीप है जिसके, जिससे भूमध्य रेखा, कर्क रेखा, मकर रेखा तीनों रेखाएं गुजरती हैं। अफ्रीका में विश्व की सबसे लंबी नील नदी व सबसे बड़ा सागर सहारा मरुस्थल, सबसे बड़ा सहारा मरुस्थल स्थित है। अफ्रीका चारों तरफ से समुद्र से घिरा हुआ है। विद्यार्थी वाले कॉलम में आपको वही चीज़ लिखनी है, विद्यार्थी ध्यानपूर्वक सुनेंगे और अपनी उत्तर पुस्तिका में उसको उतारेंगे। व्याख्या विधि थी तो व्याख्या विधि लिख दीजिए फिर से। वो प्रश्न फिर से पूछिए, विश्व की सबसे लंबी नदी कौन सी है? बच्चे बोलेंगे नील नदी। दूसरा प्रश्न है विश्व का सबसे बड़ा मरुस्थल कौन सा है? तो बच्चे बोलेंगे सहारा मरुस्थल, मरुस्थल। प्रश्नोत्तर विधि थी तो प्रश्नोत्तर विधि लिख दीजिए और इन्हीं सब में से इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको श्यामपट्ट वाले कॉलम में जो ये आपका किनारे बना हुआ है इसमें आपको लिखना है। अब लास्ट में आता है आपका यहाँ पे मूल्यांकन प्रश्न। थोड़ा सा जूम आउट कर लेता हूँ जिससे आपको देखने में आसानी हो। मूल्यांकन प्रश्न प्रस्तुतिकरण आपका समाप्त हो गया। अब मूल्यांकन प्रश्न आता है। मूल्यांकन प्रश्न में देखिए लिखा गया है निर्देश, सभी प्रश्नों के उत्तर देना अनिवार्य है। वस्तुनिष्ठ प्रश्न है। विश्व में कितने महाद्वीप हैं? यहाँ पे ऑप्शन है पाँच, छः, सात, आठ, तो आपको पता है सात है, तो यहाँ पे आपको आंसर मिलेगा सात, सी ऑप्शन। दूसरा है fill in the blanks, Asia महाद्वीप डैश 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 गोलार्ध में स्थित है, उत्तरी गोलार्ध में, पूर्वी गोलार्ध में, आपको बताना है, तो आपको मैं बता चुका हूँ। अति लघु उत्तरी प्रश्न है यहाँ पे, कौन सा महाद्वीप तीनों तरफ से जल से घिरा हुआ है? दूसरा प्रश्न है विश्व की सबसे लंबी नदी कौन सी है? उसके बाद लघुत्तर यहाँ पे लघुत्तरात्मक प्रश्न है, अफ्रीका महाद्वीप से कौन सी, कौन कौन सी रेखा गुजरती है? और दूसरा प्रश्न है यूरोप महाद्वीप की विशेषता बताइए। अब लास्ट में आता है गृह कार्य। गृह कार्य का मतलब होता है बच्चों को घर से करके लाने के लिए होमवर्क दिया जाता है। बच्चे घर पे जाएंगे, आपके द्वारा पढ़ाई गई चीज़ों को घर पे करेंगे तो उनको अच्छे तरीके से वो सारी चीज़ें तैयार होंगी, इसलिए गृह कार्य जरूर देना चाहिए। तो यहाँ पे देखिए दिया गया एक प्रश्न, महाद्वीप के बारे में विस्तार से टिप्पणी लिखिए। लिख के ले आएंगे या फिर याद करके आना है तो याद करके बोल दीजिए लाना है। और नीचे लास्ट में यहाँ पे पर्यवेक्षक टिप्पणी लिखा रहेगा और एक साइड पर्यवेक्षक हस्ताक्षर लिखा रहेगा। टिप्पणी में आपके अंदर जो आपने पाठ्य योजना पढ़ाते समय कुछ अच्छाइयाँ होंगी उसको लिख देगा, कुछ कमियाँ होंगी उसको यहाँ पे टिप्पणी लिख के आपको दूर करने के लिए बोलेगा और साइड में यहाँ पे अपना हस्ताक्षर कर देगा। तो ये दोस्तों ये था आज का लेसन प्लान। अगर आप लोगों को आज का लेसन प्लान पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। इस वीडियो की पीडीएफ आपको Roshan Ki Class Telegram channel पे मिल जाएगा, वहाँ से जाके बिल्कुल फ्री डाउनलोड कर सकते हैं। नाम सेम रहेगा, जैसे महाद्वीप है तो महाद्वीप पाठ योजना के नाम से आपको वहाँ पे पीडीएफ मिल जाएगा। तो वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करना मत भूलिएगा और डेली बेसिस पे ऐसी वीडियो देखने के लिए Roshan Ki Class यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को दबा के रखिए। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।